हेलो वीवर्ज मैं हूँ फलक और आपका स्वागत है मेरे चैनल एफसे फुट पर आज की हमारी स्पेशल रेसिपी है मुर्ग मैयो कबाब ये कबाब बहुत ही डिलीशियस होते हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए जो इंग्रीडियन्स की रिक्वार्मेंट है वो है बॉल श्रेड़ेट चिकन जिंजर गालिक पेस्ट काले मिर्च पाउडर जीरा पाउडर गरम मसाला पाउडर हल्दी स्वाद के नुसार नमक एक बड़ा प्यास धनिया हरी मिर्चे एक से द जिंजर गालिक पेस्ट दालेंगे उसके बाद में हम इसमें दालना है जीरा पाउडर और फिर हल्दी हल्दी ज्यादा ना दाले जितनी कॉंटिटी बताई है उतना ही दाले हल्दी दालने के बाद में हम इसमें दालेंगी काली मिर्च पाउडर और इसके बाद में हम इसम दालना है एक बड़ा प्यास सारी चीज़े एक साथ दालने के बाद में हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसमें एक टीस्पुन गरम मसाला भी दालना है जो केसी जादा अच्छा प्लेवर देता है अब सारी चीजों को हादों की सहायता से मिक्स करकर कंबाइन कर जब सारी चीजें combine हो जाए तब इसे एक mixy jar में ट्रांसफर करना है यहां पर मैंने एक mixy jar में transfer कर लिया है सारा mixture और इसे एक बार grind कर लेंगे grind होने के बार मैं सारा mixture एक समान हो गया है अभ इसे एक दुबारा से एक mixing bowl में transfer कर लेंगे मिक्स्चर ट्रांसफर करने के बाद इसमें हमें दालना है एक्स्ट्रा सॉपनेस के लिए एक से दो अंडे अंडे आप अपने जरूरत के अनुसार दाल सकते हैं एक या दो अंडे दालने के बाद इसमें हमें दालना है स्वाद के अनुसा नमक जो के हमने शुरुवात में नहीं डाला था नमक और अंडा डालने के बाद इसे हातों की मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर लें इसे काफी अच्छी तरह से कम्बाइन करना है ताके नमक, अंडा और हमारे जो सारे स्पाइसेस हैं एक साथ मिक्स हो जाए और इसमें अच्छा फ्लेवर आ जाए मिक्स करने के बाद में हमारा जो कबाब का मिक्सर है बिल्कुल रेडी है मियोनिस फिलिंग के लिए आप चलते हैं मियूस फिलिंग की तरफ जिसके लिए मैंने मिक्षर लिया है उसके साथ में एक प्लेट रख ली और कबाब बनाकर रखूँगी और ये है मियूस जो आधा कप इस्तमाल की है मैंने मिक्षर को मैंने इस्तमाल करने से पहले एक बार दुबारा से नीट कर लिया था थोड़ा ताकि अगर सॉल्ट बराबर ना हुआ हो मिक्स तो अच्छे से हो जाए अब सबसे पहले मिक्स्चर में से थोड़ा सा एक पोशन लेंगे हा तेलियों पर उसे फ्लैट करेंगे ताकि इसमें हम मियोनीज भर सके मिक्स्चर मुझे थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा और एड़ कर लिया है उसे अच्छी तरह से फ्लैट करके एक छोटा स आदो हम से सक्योर करके सील कर दे ताकर म्योनी भी बाहर न निकल सके फिर इसे दोनों पांप में अच्छी तरह से प्रेश करके जैंटली कबाब शेप दे दे इस कबाब में बिल्कुल भी क्रेक्स नहीं होने चाहिए अब हम यहां पर कोटिंग के लिए स्थमाल करेंगे मैद कबाब को मैदे की घुल में अच्छी तरह से और इसे हम दाल लेंगे ब्सक्रांब इसी तरह सिम्ह淨िये मेने बाकी के मिक्स्च्चर के बिर कबाब बना कर बद रहे हैं अब यहाँ पर एक्जेंपल की तोर पर मैंने दो कूटिंग वाले कबाब भी बनाए है। जिसमें मैंने पहले की ही तरह म्यूनिस भर ली है। आधा चमच और इसके सारे एजेस जो है इसे सील कर लिया है। सिक्योर कर लिया है सेंटर मिला कर, बाके म्यूनिस विल्कुल भी बाहर ना निकल सके। तो इसकी तो टुन की लिए पहले की ताट ऐसे हमें पहले मैदे मेड़ हो चुका है तारा की बीदे की सपर पहले कोकोटिपया मेड़ करेंगे पहले यह प्याला चभब सब्चिछ अच कर्णने की सब्सित न कला पाले या बर्भेजव हो एक न आज रहा है इसे अच्छी तरह से चलाने के बाद हमें इसे ब्रेट कुटिंग में डालना है दूसरी कोटिंग के लिए यह हमारी फाइनल कोटिंग है तो अगर आप 2 कोटिंग करके कबाब बनाते हैं तो यह जादा बाहर से क्रिष्पी और अंदर से सॉप्ट रहते हैं तो आप अपने को इसीर से इत्साइ़ कर सकते हैं अब हम चलते हैं हमेशं तो कहरें नहीं तेल कर लैंगे तो बंड़ सकते हैं अब हमसे दालेंगी कावेशन कराएं जरी नहीं हमें तötब कर से अमेशन हमें गलें और के और साथ ही क्रिस्पी भी रहे, मैंने आपे एक से दो बार रहने से टर्न किया ताकि यह इक्वली दोनों साइट से गोल्डन ब्राउन हो जाए, और हमारी कबाब बनकर बिल्कुल रेडी है, मुझे इतनी ही गोल्डन ब्राउनेस इसकी चाहिए थी, हमारी कबाब बिल्कुल और आप इसे देख सकते हैं कि यह कितनी सॉप्ट और जूसी है, तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छे लगी तो जरूर लाइक करें और हमें कमेंट्स में भी जरूर बताएं, ऐसी ही इसी रेसिपी इसके लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दब और लेकिन ऑनफू झा उनकिके लिए मेंसंट बTYून कि लाइक करें दो अगर बार मόल कमें ऐसानी इसके लिए करेंद